हमारे GE,VAC,SEC, AEC के मार्क्स टोटल एसजीपीए में होंगे क्या? अगर आपको नहीं पता तो कुछ Exams की Datehseet Revised हो चुकी है। एक तो हमारा क्वेश्चन ही छूट गया, पूरे 18 मार्क्स का क्वेश्चन ही छूट गया। और 5 मिनट और ट्राई कर लेता हूँ, क्या पता आंसर आ जाए। उसमें आपने दुनिया भर का लिख के आना है। हाय गाइस, तो होपफुली आप सभी के एटलीस्ट अभी तक एक से दो Exams तो हो ही गए होंगे और आपको एक आइडिया लग गया होगा कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हो, ठीक है। हो सकता है कि आपको कॉलेज लेवल के Exams काफी ज्यादा डिफिकल्ट लग रहे हो, हो सकता है आपको मॉडरेट लग रहे हो कि हाँ यार ये तो नॉर्मल ही है, या फिर हो सकता है आपको काफी ज्यादा इजी लग रहे हो कि हाँ यार I thought कि ये तो मुश्किल होंगे but these are very simple. आपकी प्रिपरेशन पे डिपेंड करता है ये सब तो कि आपको कैसा फील हो रहा होगा, ठीक है। A lot of you messaged me and I am really really grateful for that कि आप सभी के Exams अच्छे जा रहे हैं एंड आपका like first experience was very very nice, so I am really glad about that. तो वही मैं फिर से कहना चाहूंगी, for good luck in your future exams, kindly subscribe to my channel, also like this video right now. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के कुछ doubts भी थे, ठीक है, जो हो सकता है कि अगर आपके लाइक एटलीस्ट 3 से 4 पेपर अभी बचे होंगे, ठीक है, सो उन सभी में आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल होने वाली हैं वो सारी चीजें जो अभी तक आपने भी फेस करी होंगी अपनी 1 से 2 Exams में, ठीक है। सो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखना and also subscribe to my channel right now and let's get started with the video. अब हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों का जो पहला Exam है वो तो अच्छा ना गया हो, ठीक है, तो आपने टेंशन नहीं लेनी है, आपने डीमोटिवेट नहीं होना है उस चीज से, because अभी आने वाले जो आपके Exams है अगर आपने उनमें जम के मेहनत कर ली और बढ़िया से मार्क्स स्कोर कर लिए ना तो उसका इम्पैक्ट कुछ भी नहीं पड़ेगा। ये सारे मार्क्स जो है वो कंपनसेट कर देंगे उस चीज को और at the end of the day आपकी एसजीपीए बहुत अच्छी बन जाएगी। आप में से कई लोगों का ये डाउट भी था कि हमारे कौन कौन से सब्जेक्ट्स के मार्क्स कंसीडर करे जाएंगे एट द एंड जब हमारी फाइनल एसजीपीए बन रही होगी, ठीक है। सो वो चीज भी मैं आपको बताऊंगी अभी आगे आने वाले जितने भी टॉपिक्स हैं मेरे एक दो पॉइंट्स उनमें बताऊंगी। सबसे पहला डाउट जो सबसे ज्यादा कॉमन था कि हमारे लिए ना टाइम कम पड़ रहा है, ठीक है, लाइक I know ऐसा क्यों होता है, मेरे साथ भी I felt the same, ठीक है। इट इज सो बिकॉज हमें आदत है ट्वेल्थ क्लास की। ट्वेल्थ क्लास में हमारे को 3 घंटे दिए जाते थे और 80 मार्क्स का क्वेश्चन करना होता था, ठीक है, क्वेश्चन पेपर। यहाँ पे हमें 3 घंटे में 90 मार्क्स का करना है, पहली बात तो ये। दूसरी बात कि 18-18 मार्क्स के हमें क्वेश्चन के आंसर लिख के आने हैं, ठीक है। Like maximum when I was there तो 10 मार्क्स का मैक्सिमम हुआ था एक बार, बट उससे ज्यादा नहीं था। यहाँ पे 18 मार्क्स का लिख के आना है, ठीक है, और बच्चों को पता ही नहीं चल रहा है क्या करना है क्या नहीं करना। सबसे मेन चीज जो मैं आपको बोलना चाहूंगी कि अगर आपके, um, यू नो क्लासरूम में क्लॉक नहीं है तो please ask your invigilator 100 times, ठीक है, जितना आपको वो बताएंगे यार, क्यों नहीं बताएंगे वो, of course they also want to help you guys, ठीक है। तो कोई भी प्रॉब्लम होती है just always tell your invigilator और आस्क फॉर यू नो क्या टाइम रहता है क्या रहता है, बिकॉज अगर आप अंधाधुंध बस लिखते जा रहे हो लिखते जा रहे हो लिखते जा रहे हो, नहीं भाई, we have to manage our time is well, ठीक है, अंधाधुंध लिखते ही नहीं जाना है हमें, ठीक है। आई एम नॉट सेइंग कि आप सारे क्वेश्चंस को इक्वली टाइम दो, बिकॉज इट माइट हैपन कि आपके लिए कोई एक क्वेश्चन करना ज्यादा इजी है तो आपको उसमें कम टाइम लगेगा, दूसरा मुश्किल लग रहा है आपने उसको सोचना पड़ रहा है, आपके कैलकुलेशन एरर्स हो रहे हैं तो उसमें ज्यादा टाइम लगेगा। तो that you have to accordingly मतलब मैनेज करना पड़ेगा ऑन द स्पॉट। बाकी डाउट से पहले I want to tell you guys about the customize hoodie that I am wearing.
राइट नाउ इसमें दिख नहीं रहा है but this is Jhoom Baba written over है ठीक है, बाकी बहुत ज्यादा अच्छी क्वालिटी है ना। If I tell you I honestly wanted one customize hoodie for myself and I ordered it from Utees. To be very honest काफी ज्यादा अच्छा फैब्रिक है and it is very cozy, it's just like a warm hug, a very you know अच्छा सा hug in winters. And not just that, अगर आपको ना बल्क में ऑर्डर करवाना है, ठीक है, जैसे कि हो सकता है आपको कॉलेज की मर्च करवानी हो, अपनी किसी सोसाइटी की मर्च करवानी है या फिर डिपार्टमेंटल मर्च करवानी है, तो आप डेफिनेटली यूटीज को जल्दी से कॉन्टैक्ट करो। ये काफी ज्यादा मतलब अमेजिंग से ऑफर्स देते हैं if you get a bulk order. And not just hoodies, इनके पास वार्सिटी जैकेट्स है, पोलो टी शर्ट्स हैं और राउंड टी शर्ट्स होती है वो है, मग्स हैं, टोट बैग्स हैं, सब कुछ आप कस्टमाइज करवा सकते हो, that too in very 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 affordable prices, ठीक है। और नॉट जस्ट दैट, ठीक है, आप ना अपना सिंगल भी कस्टमाइज करा सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे झूमा वाला अपना कस्टमाइज करा सका है। तो जल्दी से जाओ और उनसे अपनी कस्टमाइज मर्च को ऑर्डर करो and avail amazing amazing prices, और या जल्दी से जाओ। दूसरी चीज यहीं पर ही इससे ही मिला जुला है कि कितना लिखना है। अब ये क्वेश्चन तो इट्स लाइक वेरी वेग कि कितना लिखना है। अब देखो 18 मार्क्स का क्वेश्चन है, हो सकता है वो थ्योरी हो, थ्योरी में आपको ऑफकोर्स ज्यादा लिखना पड़ेगा, हो सकता है वो न्यूमेरिकल हो, उसमें आपने केवल सॉल्व करके आना है, हो सकता है वो एक ही पेज में कंप्लीट हो जाए, 18 मार्क्स का न्यूमेरिकल है बिकॉज, और हो सकता है थ्योरी में आपको 5 से 6 पेज लग जाए। So it totally depends, also it depends on the subject. अब इकोनॉमिक्स है, ठीक है, लेट्स जस्ट अज्यूम इकोनॉमिक्स की बात चल रही है, आपने वहां पे अच्छे से ग्राफ बना रखा है, टेबल्स बना रखी हैं और मतलब ग्राफ की इंटरप्रिटेशन लिख ली, जो चीजें पूछी गई हैं डिफरेंसेस वगैरह उन सबकी भी इंटरप्रिटेशन सब कुछ लिख रखा है अच्छे से। अगर आपने 3 से 4 पेज में भी लिखा है तो आपको 18 से 18 मार्क्स फुल मिलेंगे, ठीक है, टेंशन मत लो इस चीज की। वेयर एज अगर आपको कोई एकदम टिपिकल थ्योरी वाला जैसे एच आर एम टाइप का है, उसमें आपने दुनिया भर का लिख के आना है, बोम हो गया, एच आर एम, ये सारे जो दुनिया भर का लिख के आना होता है उसमें आपने इतना सारा, क्योंकि थ्योरी हमें पढ़ाया जाता है तो उसमें 5 से 6 पेजेस आर वैलिड। और ऐसा नहीं है कि यार हमें दिख रहा है 18 मार्क्स का है, ठीक है, हम लिखे जा रहे हैं दुनिया भर का, हमें जो आते हैं हम लिखे जा रहे लिखे जा रहे लिखे जा रहे, और बाद में हम देख रहे हैं एक तो हमारा क्वेश्चन ही छूट गया, पूरे 18 मार्क्स का क्वेश्चन ही छूट गया। ऐसा नहीं करना है, ठीक है, प्लीज अंधाधुंध अगर आपको आता भी है ना तो अंधाधुंध मत लिखो, ठीक है। And if you are stuck somewhere please move on to the next question, ठीक है। इनकेस आपकी कैलकुलेशन नहीं हो पा रही है at the end, please move on to the next question, don't just stick to that question कि यार 5 मिनट और ट्राई कर लेता हूँ क्या पता आंसर आ जाए, ऐसे मत करना। आई नो आपको ये चीजें काफी ज्यादा रेपिटेटिव लग रही होंगी कि हाँ यार we know this we know that, but at the end of the day ना हमारे दिमाग से यही चीजें स्लिप हो जाती है और हम लिखने में लगे रहते हैं कि हाँ भैया हम लिख रहे हैं, हमें ये आता है इसलिए, और फिर एंड में जैसे हमने स्टार्टिंग के जो हमें क्वेश्चंस आते हैं, ओहो हमने इतने अच्छे से लिखे हुए हैं, एंड में हमने दो दो पन्नों में 18 मार्क्स का क्वेश्चन कंप्लीट कर रखा है। This should not be the case, ठीक है। सो प्लीज इसीलिए अवेयर रहना। नेक्स्ट एक वेरी वियर्ड सा क्वेश्चन इज दैट कि कॉलेज खुले हैं या नहीं। सो बेसिकली कॉलेज आर ओपन, ठीक है, बिकॉज हर एक दिन किसी ना किसी सेमेस्टर किसी ना किसी you know subject का Exam हो रहा है तो कॉलेजेस आर वैसे भी ओपन, ठीक है। So you can definitely go if you want to go in case, ठीक है। And next thing is that VAC SEC की कितनी टाइमिंग रहेगी, कितनी वेटेज रहेगी, क्या रहेगा हमारे जो ये वैक सेक GE,VAC है, इनके हमारे एसजीपीए में कितनी वेटेज रहेगी, कितने मार्क्स के होंगे ये एंड एवरीथिंग, ठीक है। जीई जैसे कि अगर आपका हो गया तो ठीक है, but GE economics, English and everything I know are of 90 marks also, ठीक है, जस्ट लाइक योर कोर के पेपर। तो प्लीज इसमें आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी इनकेस अगर आपका रहता है तो। Apart from that if you talk about AEC तो इट टोटली डिपेंड्स, ठीक है। अगर देखो कई स्कूलों में ना, सॉरी कई कॉलेजेस में अभी हो सकता है फर्स्ट सेम में ही आपका हो सकता है ईवीएस हो, बट वहीं किसी और कॉलेज का भी हिंदी हो या फिर कोई और अदर लैंग्वेज हो, ठीक है। सो दैट टोटली डिपेंड्स। वैसे तो it's like of one and half hours AEC का specifically. And if we talk about VAC और सेक तो इनका एक घंटे का ही पेपर होता है, तीस मार्क्स का होता है, ठीक है, तो टेंशन मत लो। और हो सकता है कि आपके वैक और सेक ऐसे हो जिनका पेपर ही ना हो, ठीक है, जिनका सिर्फ प्रैक्टिकल था एंड एवरीथिंग, तो प्लीज मेक श्योर कि आप इस चीज के लिए क्लियर हो। And to the very most important question जो मुझे भी अपने टाइम पे डाउट था एंड आपको भी होपफुली होना चाहिए, इज दैट कि हमारी ये वैक सेक AEC GE जो है, मैं फालतू के, मतलब नॉट फालतू के एक्चुअली लाइक एडिशनल सब्जेक्ट्स जो हम दे रहे हैं उनके मार्क्स की परसेंटेज कितनी है हमारी एसजीपीए में। ठीक है, जब आपका रिजल्ट आएगा तो उसमें GE, AEC, VAC, SEC इन सबके मार्क्स टोटल होके आपका एसजीपीए वहां पे शो करेगा, इसलिए आपने काफी ज्यादा अच्छे से करना है इनको भी। Actually the thing is that कि ये ना बहुत ज्यादा इजी होते हैं, ठीक है। I am not saying about GE, VAC, SEC और AEC ये काफी ज्यादा इजी होता है और इनसे आपकी एसजीपीए और इंक्रीज होगी इन केस अगर आपके कोर में थोड़ा सा नीचे हो भी जाता है, ठीक है। सो प्लीज इनको भी अच्छे से देना, एकदम डेफिनेटली मेहनत करके देना, ठीक है। Also in case you guys don't know तो हमारे कुछ Exams की Datehseet Revised हो चुकी है, जैसे कि फर्स्ट ईयर बीकॉम honours आप सभी की क्लास हो रही थी सीए के साथ, तो दैट इज वाई अपने बिजनेस लॉ का चेक कर लेना एक बार, otherwise it's on eighteen of January. And next is third sem BCom program, आप सभी के एफएम का चेंज हो चुका है, it's also on eighteen of January. It was clashing with CA का Exams ना, so you guys were also concern पहले कि यार हमारा तो क्लैश हो रहा है, हम सीए का Exam देंगे या फिर यहाँ पे डीयू का Exam देंगे, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। So here you go, Delhi University is supporting you guys, ठीक है। सो आपके साथ ऐसा हो गया है, सॉरी uh, आपका Datehseet Revised हो गया, प्लीज एक बार चेक कर लेना, ठीक है, ठीक है। Also next thing that I want to tell you guys is कि आप सब में से काफी लोग मुझसे ये चीज पूछ रहे थे कि अगर हम फेल हो गए, ये हो गए, वो हो गए, पहली बात तो why are you thinking about that. Secondly अगर आप मतलब इंप्रूवमेंट के लिए next year like next sem में, नेक्स्ट ऑड सेम में अप्लाई कर सकते हो, लाइक फर्स्ट सेम वाले थर्ड सेम में करेंगे, सेकंड सेम में अगर आपको कुछ ऐसा होता है तो आप फोर्थ सेम में कर सकते हो, देन मतलब यू नो द सीक्वेंस, ठीक है। But don't think about that, I know you will do best, ठीक है। My best wishes are always with you guys. So next, क्या हम जे जे कह रही हूँ, GE,VAC और सेक नेक्स्ट सेम में चेंज कर सकते हैं? तो यस गाइज, आप चेंज कर सकते हो। बार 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 मुझे कमेंट्स में सिर्फ यही क्वेश्चन आ रहा था कि क्या हम GE, VAC, SEC ये सब नेक्स्ट सेम में चेंज कर देंगे? तो हाँ, आप कर लो और इजी ले लेना, ठीक है, टेंशन मत लो इस चीज की। हो सकता है कई, um, यू नो कॉलेजेस में इम्पोज किया जाए कि आपको यही जीई लेना है, सो Sorry for you guys, but otherwise हमारे जैसे कॉलेजेस में तो हमें चूज करने दिया जाता है, ठीक है। अदरवाइज कोई बात नहीं, सब सही होगा, ठीक है। All the very best for your further exams and as I said, as I will say again, kindly subscribe to my channel for very very good luck for your future के Exams जितने भी अभी आपके रहते हैं, ठीक है। ऑल्सो इसलिए क्योंकि I'll tell you important important updates and of course आपको इस चीज से काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। So kindly subscribe and also like this video right now, comment down below something cute cute and I'll see you in the next video. Alright, bye.